सो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है पुष्कर और आप देख रहे हैं techscrew. और आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे किस तरीके से किसी भी android phone के स्क्रीन को बिना internet कनेक्शन के कैसे आप अपने android tv या किसी भी ऐसे smart tv पे मिरर कर सकते हैं जिसमें बिल्ट इन miracast का फीचर मिलता है। और यहाँ पे कोई भी मोबाइल डेटा या कोई भी वाईफाई internet कनेक्शन का भी यूज हम नहीं करेंगे, ना ही मेरे टीवी पे ना ही मेरे android phone पे। बट यहाँ पे कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि screen mirroring के थ्रू वो ओटीटी कॉन्टेंट को भी अपने बड़े स्क्रीन पे टीवी पे मिरर कर पाएंगे अपने android phone से, तो ये चीज पॉसिबल नहीं है because Netflix, Amazon Prime, Disney Hotstar या और भी जो ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हैं उनका कंटेंट डीआरएम प्रोटेक्टेड होता है, मतलब कि आप उनके स्क्रीन को मिरर नहीं कर सकते हैं। और अगर आप मिरर करने का ट्राई करते हैं तो हो सकता है कि वीडियो जो है वो मिरर हो जाए आपके बड़े स्क्रीन पे, बट ऑडियो जो है वो आपके फोन के थ्रू ही आए, मतलब कि screen mirroring वहां पे ओटीटी कंटेंट को अगर आप मिरर करने की कोशिश करेंगे तो वो प्रॉपरली वर्क नहीं करेगा। तो अगर आप अपने फोन से ओटीटी कंटेंट को बड़े स्क्रीन पे मिरर करना चाहते हैं तो वहां पे क्रोम cast Feature जो है वो वर्क करता है, बट क्रोम cast एक अलग ही सेक्शन है और क्रोम cast करने के लिए जो है ना तीन मेन रिक्वायरमेंट होता है। सबसे पहला तो जिस ऐप के कंटेंट को आप अपने फोन से अपने टीवी पे क्रोम cast करना चाह रहे हैं वो ऐप आपके फोन पे एज वेल एज आपके टीवी पे इंस्टॉल्ड होना चाहिए, जैसे कि नेटफ्लिक्स ऐप आपके टीवी पे भी इंस्टॉल होना चाहिए और आपके फोन पे भी इंस्टॉल्ड होना चाहिए। दूसरा कंडीशन ये है कि आपका टीवी में बिल्ट इन क्रोम cast होना चाहिए या फिर आप एक्सटर्नल क्रोम cast अगर डिवाइस यूज कर रहे हैं तो आप क्रोम cast जो है वो यूज कर पाएंगे। और तीसरा कंडीशन है कि आपका टीवी और आपका फोन दोनों जो है वो सेम वाईफाई नेटवर्क से कनेक्टेड होना चाहिए, तब आप क्रोम cast Feature जो है वो यूज करके अपने ओटीटी कंटेंट को बड़े स्क्रीन पे क्रोम cast कर पाएंगे। और जो नॉर्मल screen mirroring है उसमें आप अपने फोन के डिस्प्ले को स्क्रीन मिरर कर सकते हैं, कुछ ऐप्स को, गेम्स को बड़े स्क्रीन पे मिरर कर सकते हैं, यूट्यूब एप्लीकेशन जो है वो मिरर कर सकते हैं, उसको बड़े स्क्रीन पे आप प्ले कर सकते हैं। आप अपने फोन में जो भी लोकली स्टोर्ड फोटो या वीडियो है उसको आप बड़े स्क्रीन पे प्ले कर सकते हैं। अब यहाँ पे screen mirroring वैसे smart tv में जिसमें बिल्ट इन miracast Feature मिलता है वो समझने के लिए हम यहाँ पे चार android phone के साथ आपको दिखाएंगे। अलग अलग ब्रांड के android phones में ये जो screen mirroring Feature रहता है ये अलग अलग नाम से रहता है। जैसे सैमसंग के फोन में स्मार्ट व्यू के नाम से रहता है, Oneplus Nord 2 हम यूज करेंगे जिसमें screencast के नाम से ये फीचर आपको मिलता है, Xiaomi 11i hypercharge use करेंगे जिसमें cast के नाम से ये फीचर रहता है, और iQOO Z6 में जो screen mirroring का फीचर है ये आपको smart mirroring के नाम से देखने के लिए मिलेगा। और यहाँ पे जो हम Android phone use कर रहे हैं Samsung M53 5G है, Oneplus Nord 2 है, Xiaomi 11i hypercharge है, iQOO Z6 Pro है। इसके अलावा भी हम माइक्रोमैक्स एंड मोटोरोला के फोन्स के साथ भी ये screen mirroring ट्राई किए हैं और वहां पे भी बिना internet कनेक्शन के ये काम जो है वो प्रॉपरली हो जाता है। और यहाँ पे इन चारों ही फोन्स में कोई सिम कार्ड नहीं लगा है तो मोबाइल डेटा का कोई सीन नहीं है। इसके अलावा चारों ही फोन्स में कोई वाईफाई नेटवर्क भी कनेक्टेड नहीं है। अब अगर आपके टीवी में miracast का फीचर है या नहीं ये अगर आपको जानना है तो आप अपने टीवी के जो है ना android tv में यहाँ पे ऐप्स वाले टैब पे आ जाइएगा और यहाँ पे ऐप्स वाले टैब में जो है ना आपको नीचे यहाँ पे इस तरीके का एक miracast का ऐप जो है वो देखने के लिए मिलेगा। अगर आपके टीवी में ये miracast का ऐप है मतलब कि आप बिना internet कनेक्शन के अपने बड़े टीवी पे मिरर कर सकते हैं। कैसे वो आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे अपने android tv के सेटिंग में आते हैं, सेटिंग में अगर हम यहाँ पे नेटवर्क एंड internet में जाते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वाईफाई कनेक्शन जो है वो इनेबल्ड है।
बट कोई भी वाईफाई या internet कनेक्शन से मेरा टीवी जो है वो कनेक्टेड नहीं है और पूरे प्रोसेस के दौरान भी ये कनेक्शन जो है वो हम स्टेब्लिश नहीं करेंगे, मतलब कोई internet से कनेक्ट नहीं करेंगे। तो अगर आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा तो आपको वीडियो के नीचे फेक या फ्रॉड लिखने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा और आप भी जो है ना अपने android phone के स्क्रीन को अपने android tv पे जिसमें बिल्ट इन miracast है बिना internet के थ्रू मिरर कर पाएंगे। स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। एंड यहाँ पे जो हम टीवी यूज़ कर रहे हैं ये Redmi Smart TV X43 है, ये एक android tv है और इसमें बिल्ट इन miracast का फीचर मिल जाता है। फिलहाल यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वाईफाई जो है वो इनेबल्ड है, बट मेरा टीवी जो है वो किसी भी internet से कनेक्टेड नहीं है। अब यहाँ पे हम बैक आ जाते हैं और यहाँ पे ऐप स्क्रीन पे जो है ना miracast feature के ऊपर आ जाते हैं। miracast ऐप को यहाँ पे जस्ट हम ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलता है, एक तो डेफिनेशन प्रायोरिटी है और एक है फ्लुएंसी प्रायोरिटी। तो अगर आप डेफिनेशन प्रायोरिटी सेलेक्ट करते हैं मतलब कि क्वालिटी जो है screen mirroring का वो आपको अच्छा देखने के लिए मिलेगा, बट कुछ लेटेंसी देखने के लिए मिल सकता है। सेम यहाँ पे आपको फ्लुएंसी प्रायोरिटी मिलता है, तो आप चाहें तो फ्लुएंसी सेलेक्ट कर सकते हैं। इस कंडीशन में क्या होगा कि आपको जो है ना लेटेंसी कम देखने के लिए मिलेगा, बट जो डेफिनेशन है मतलब जो screen mirroring का रिजोल्यूशन है वो थोड़ा सा बुरा देखने के लिए मिल सकता है। तो यहाँ पे हम फिलहाल डेफिनेशन प्रायोरिटी जो है वो सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Android Mi TV waiting for connection show कर रहा है। अब यहाँ पे हम सबसे पहले जो है ना Samsung Galaxy M53 5G के साथ आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से आप स्क्रीन मिरर कर सकते हैं। तो यहाँ पे अलग अलग ब्रांड्स के फोन में जैसा हम आपको बताया फीचर जो है वो अलग अलग नाम से रहता है। सैमसंग के फोन में ये फीचर आपको स्मार्ट व्यू के नाम से मिलेगा। तो यहाँ पे हम स्मार्ट व्यू को ओपन कर लिए। फ़ोन टू अदर डिवाइसेज वाले सेक्शन में आपको कुछ देर यहाँ पे वेट करना पड़ेगा। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एंड्रॉयड मी टीवी शो कर रहा है। इसके ऊपर हम टैप करेंगे, उसके बाद हो सकता है आपको कुछ परमिशंस जो है वो देना पड़े। फिर यहाँ पे स्टार्ट नाउ के ऊपर हम टैप करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं कनेक्टिंग शो कर रहा है और आप मेरे टीवी पे देख सकते हैं एंड्रॉयड मी टीवी कनेक्शन दिखा रहा था। यहाँ पे Galaxy M fifty three five G connection succeeded show कर रहा है। एंड अब आप देख सकते हैं कि मेरे Smart TV पे मेरे सैमसंग फ़ोन का स्क्रीन जो है वो मिरर हो चुका है। यहाँ पे अगर हम लेटेंसी की बात करें तो आप लेटेंसी यहाँ पे आइडिया लगा सकते हैं किस तरीके का लेटेंसी जो है वो देखने के लिए मिलता है। थोड़ा यहाँ पे लेटेंसी है बट क्वालिटी जो है वो काफ़ी अच्छा है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा जो android phone है ना वो किसी भी प्रकार के कोई वाईफाई से कनेक्टेड नहीं है। साथ ही यहाँ पे अगर हम मोबाइल डेटा ऑन करना चाहें तो यहाँ पे कोई सिम कार्ड भी नहीं है मेरे सैमसंग के फ़ोन में। इसके अलावा अगर हम किसी ऐप को बड़े स्क्रीन पर मिरर करना चाहें तो इस तरीके से जैसे अगर हम गेम ओपन करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बड़े स्क्रीन पे जो है वो शो कर रहा है। इसके अलावा फ़ोन स्टोरेज में जो भी फ़ोटो है उसको अगर आप चाहें तो बड़ा छोटा करके मतलब यहाँ पे स्क्रीन मिरर जो है वो आप कर सकते हैं अपने फ़ोटोज़ को, या फिर अगर आपके फ़ोन में कोई वीडियो है अगर आप उसको प्ले करना चाहते हैं तो जैसे अगर आप देखें तो यहाँ पे जैसे एक वीडियो है और इसको अगर हम प्ले करते हैं तो आप देख सकते हैं कि मेरे टीवी पे जो वीडियो है वो प्ले हो रहा है और मेरे फ़ोन के स्क्रीन पे इस तरीके से ये ब्लैक शो कर रहा है। अब यहाँ पे जो है ना आपको कुछ ऑप्शंस भी मिलता है, जैसे अगर आप इसके ऊपर टैप करेंगे तो यहाँ पे पॉज स्मार्ट व्यू का ऑप्शन मिलता है आपको। अगर आप पॉज स्मार्ट व्यू के ऊपर टैप करते हैं ना तो जो screen mirroring है ना वो कुछ देर के लिए पॉज हो जाएगा। अब वो वीडियो जो है यहाँ पे देख सकते हैं आप मेरे फ़ोन पे प्ले हो रहा है, यहाँ पे हम उसको क्लोज कर सकते हैं और ये जो screen mirroring है ये कुछ देर के लिए पॉज हुआ है। फिर से अगर हम यहाँ पे टैप करते हैं रिज्यूम स्मार्ट व्यू पे टैप करके स्मार्ट व्यू जो है वो रिज्यूम हो चुका है। उसके बाद फिर से अगर हम यहाँ पे टैप करते हैं तो यहाँ पे डार्क एंड फ़ोन स्क्रीन का है। जैसे अगर आप अपने फ़ोन पे कोई वीडियो प्ले कर दिए और अब आप चाहते हैं कि आपके फ़ोन का जो बैटरी है वो अननेसेसरी ड्रेन ना हो, क्योंकि वीडियो जो है वो आपके टीवी पे प्ले हो रहा है, तो यहाँ पे आपको डार्क एंड फ़ोन स्क्रीन का ऑप्शन मिलता है। इसके ऊपर टैप करके आप अपने फ़ोन स्क्रीन को डार्क कर सकते हैं, बट जो screen mirroring है वो कंटिन्यू रहेगा। मतलब अगर आप अपने फ़ोन में कोई वीडियो प्ले करके रख दिए हैं तो वो आपके टीवी पे कंटिन्यू जो है वो प्ले होता रहेगा। उसके बाद जस्ट आपको पावर बटन को टैप करना है। फिर नेक्स्ट यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है सेल्फी वीडियो का। अगर आप यहाँ पे सेल्फी वीडियो के ऊपर टैप करेंगे ना तो इस तरीके से आप अपने सेल्फी कैमरा को भी अपने टीवी पे यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से एक सेल्फी वीडियो वाला सेक्शन जो है वो आपकी स्क्रीन पे दिखेगा और ये आपके टीवी पे भी इस तरीके से शो करेगा। और ये जो फीचर है ना स्मार्ट व्यू का या screen mirroring का, अलग-अलग ब्रांड के फ़ोन्स में अलग-अलग फीचर्स आपको देखने के लिए मिलता है। डिस्कनेक्ट करना है तो यहाँ पे आप डिस्कनेक्ट पे टैप करेंगे एंड आपका जो screen mirroring है वो डिस्कनेक्ट हो जाएगा। इसी तरीके से आप अपने सैमसंग के किसी भी फ़ोन के स्क्रीन को जो है अपने टीवी पे मिरर कर सकते हैं, जिसमें miracast का फीचर है बिना internet कनेक्शन के। अब यहाँ पे हम आपको दिखाएंगे किस तरीके से आप Xiaomi या Redmi के फ़ोन को सेम बिना internet कनेक्शन के अपने Xiaomi, Redmi या किसी भी smart TV पे मिरर कर सकते हैं, जिसमें बिल्ट इन miracast का फीचर मिल जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा टीवी जो है वो फिलहाल किसी internet से कनेक्टेड नहीं है। यहाँ से हम बैक आ जाते हैं एंड डायरेक्टली यहाँ पे अगर हम फिर से miracast ऐप को ओपन करते हैं एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो मेरा Xiaomi 11i hypercharge है, वाईफाई ऑन है बट कोई भी internet से ये कनेक्टेड नहीं है, ब्लूटूथ ऑन है। इसके अलावा यहाँ पे कोई भी सिम कार्ड नहीं लगा हुआ है तो मोबाइल डेटा का भी कोई सीन नहीं है। यहाँ पे जो आपको फीचर मिलता है screen mirroring का, cast के नाम से मिलता है। cast के ऊपर आपको टैप करना है, कुछ परमिशंस जो है वो आपको देना पड़ेगा। यहाँ पे सर्चिंग फॉर डिवाइसेस का आपको टैब देखने के लिए मिलेगा। Android Mi TV show कर रहा है, इसके ऊपर हम टैप करेंगे एंड आपको कुछ सेकंड्स वेट करना पड़ेगा। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कनेक्शन सक्सीडेड लिखा हुआ आ गया और मेरा जो Xiaomi का फ़ोन है उसका जो स्क्रीन है वो मेरे टीवी पे मिरर हो चुका है। हल्का फुल्का आपको लेटेंसी डेफिनेटली देखने के लिए मिलेगा बट काफ़ी अच्छे क्वालिटी में यहाँ पे मिररिंग जो है वो हो जाता है। अब Xiaomi के फ़ोन में जो screen mirroring या cast का फीचर मिलता है, इसमें आपको ये कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स मिलता है। यहाँ पे आपको स्टेटस बार में cast का एक सिंबल दिख रहा है, इसके ऊपर आपको टैप करना है। इस तरीके से आपको जो है ना कुछ यहाँ पे ऑप्शंस मिल जाता है, जैसे कि मिनिमाइज विंडो का। किसी वीडियो को अगर हम यहाँ पे ओपन करते हैं, इसको अगर हम प्ले कर देते हैं और हम चाहते हैं कि जो वीडियो है वो मेरे टीवी पे प्ले होता रहे बट हम अपने फ़ोन पे कुछ और काम करें, तो यहाँ पे जो है ना आपको स्टेटस बार में cast का एक शॉर्टकट मिलता है, इसके ऊपर आप टैप करेंगे, इस तरीके का कुछ ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाएगा। सबसे पहला है मिनिमाइज विंडो का। इसके ऊपर अगर आप टैप करते हैं तो जिस स्क्रीन को आप cast किए हैं या screen mirror किए हैं अपने टीवी पे, वो इस तरीके से यहाँ पे मिनिमाइज हो जाएगा और आप अपने फ़ोन पे कुछ और काम करना चाहें तो वो आप कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आप चाहें तो मिनिमाइज विंडो को यहाँ से डिसेबल कर सकते हैं। वापस से आप देख सकते हैं कि वीडियो जो वहाँ पे प्ले हो रहा है वो यहाँ पे आपके फ़ोन पे भी शो कर रहा है। इसके अलावा यहाँ पे आपको और भी कुछ ऑप्शन मिलता है, जैसे कि स्क्रीन ऑफ के साथ cast करने का। तो इसके ऊपर अगर आप टैप करते हैं तो आपके फ़ोन का स्क्रीन ऑफ हो जाएगा, बट जिस स्क्रीन को आप मिरर किए हैं अपने टीवी पे वो कंटिन्यूसली मिरर होता रहेगा। जस्ट यहाँ पे आपको पावर बटन को प्रेस करना है एंड यहाँ पे आप नॉर्मल स्क्रीन पे आ जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको तीसरा ऑप्शन मिलता है प्राइवेट आइटम्स को हाइड करने का। तो अभी ये फिलहाल डिसेबल्ड है। अगर ये डिसेबल्ड रहता है उस कंडीशन में अगर आप अपने फ़ोन में कंट्रोल सेंटर ओपन करते हैं या फिर नोटिफिकेशन सेंटर ओपन करते हैं या फिर ये जो बॉक्स है कास्टिंग वाला ये ओपन करते हैं तो ये आपके टीवी पे भी शो करेगा। बट अगर आप हाइड प्राइवेट आइटम्स को इनेबल कर देते हैं तो ये वाला जो बॉक्स है ये आपके टीवी पे शो नहीं करेगा। इसके अलावा नोटिफिकेशन सेंटर अगर हम अपने फ़ोन पे डाउन करते हैं तो वो भी मेरे टीवी पे शो नहीं कर रहा है। कंट्रोल सेंटर डाउन करते हैं तो वो भी मेरे टीवी पे शो नहीं कर रहा है। तो ये कुछ ऑप्शंस आपको देखने के लिए मिल जाता है। और इस तरीके के screen mirroring के साथ आप अपने फ़ोन में यूट्यूब ऐप को स्क्रीन मिरर कर सकते हैं या फिर किसी भी और ऐप को, जैसे अगर आप बीजीएमआई ही ओपन करते हैं तो आप देख सकते हैं उसको आप बड़े स्क्रीन पे जो है ना यहाँ पे मिरर कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे मेरे पास Oneplus Nord 2 है और Oneplus Nord 2 के स्क्रीन को किस तरीके से आप मिरर कर सकते हैं बिना internet कनेक्शन के, तो वो भी हम लोग देख लेते हैं। फिलहाल जो मेरा टीवी है वो किसी भी internet से कनेक्टेड नहीं है, तो वापस से हम जो है ना यहाँ पे miracast का जो ऐप है वो ओपन कर लेते हैं अपने टीवी पे। एंड यहाँ पे ये मेरा Oneplus Nord 2 है। Oneplus Nord 2 में भी कोई internet कनेक्टेड नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वाईफाई ऑन है बट कोई वाईफाई कनेक्टेड नहीं है। साथ ही इसमें भी कोई सिम कार्ड नहीं लगा हुआ है। यहाँ पे भी आपको screencast का फीचर जो है वो कंट्रोल सेंटर में मिल जाएगा। अगर आपको कंट्रोल सेंटर में नहीं मिलता है ना तो आप अपने फ़ोन के सेटिंग में जाके कनेक्शन एंड शेयरिंग में या फिर डायरेक्टली आप अपने सेटिंग में भी सर्च करेंगे ना तो यहाँ पे भी आपको screencast या cast का ऑप्शन जो है वो देखने के लिए मिल जाएगा। screencast के ऊपर हम टैप करेंगे, यहाँ से हम screencast को इनेबल करेंगे एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं सर्चिंग फॉर डिवाइसेज आ गया एंड यहाँ पे एंड्रॉइड मी टीवी शो कर रहा है। इसके ऊपर हम टैप करेंगे, यहाँ पे कनेक्टिंग शो कर रहा है एंड वहाँ पे आप टीवी पे देख सकते हैं वहाँ पे भी कनेक्टिंग शो कर रहा है। एंड यहाँ पे कुछ सेकंड्स का टाइम लगेगा एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे Oneplus Nord 2 का जो स्क्रीन है वो मेरे मी टीवी पे मिरर हो गया है। यहाँ पे लेटेंसी थोड़ा सा ज़्यादा है बट screen mirroring बिना internet कनेक्शन के इस तरीके से आप कर सकते हैं Oneplus Nord 2 में। जब आपने Oneplus Nord 2 के स्क्रीन को Android TV पे या किसी भी Smart TV पे मिरर करते हैं ना, तो यहाँ पे भी जो है ना आपको एक screencast का शॉर्टकट बटन जो है वो देखने के लिए मिल जाएगा स्टेटस बार के। उसके ऊपर आप टैप करेंगे तो यहाँ पे screencast का दो सेटिंग है, स्क्रीन ऑफ कास्टिंग का, तो अगर आप इसको इनेबल करते हैं और उसके बाद जो है ना आप अपने फ़ोन के पावर बटन को अगर टैप कर देते हैं ना तो आपका फ़ोन जो है वो ब्लैक हो जाएगा, बट screen mirroring या स्क्रीन कास्टिंग जो है वो कंटिन्यू रहेगा आपके टीवी पे। और सिंपल एक बार पावर बटन टैप करके जो है ना आप अपने स्क्रीन को ऑन कर सकते हैं। अगर आप स्क्रीन ऑफ कास्टिंग को डिसेबल कर देते हैं और उसके बाद अगर आप पावर बटन प्रेस करेंगे ना तो आप देखेंगे कि आपके टीवी पे भी लॉक स्क्रीन शो कर रहा है आपके फ़ोन के तरह। तो यहाँ पे आप स्क्रीन ऑफ कास्टिंग का फीचर जो है वो यूज़ कर सकते हैं ताकि आप अपने फ़ोन के स्क्रीन को ऑफ कर दें तो भी जो स्क्रीन कास्टिंग है वो कंटिन्यू रहे। इसके अलावा यहाँ पे आपको दूसरा ऑप्शन मिलता है हाइड नोटिफिकेशन का, जो कि कुछ देर पहले हम आपको Xiaomi के फ़ोन में दिखाया उसी तरीके से वर्क करता है। अगर ये इनेबल्ड रहेगा तो आप अपने फ़ोन पे अगर नोटिफिकेशन सेंटर या कंट्रोल सेंटर ओपन करते हैं तो वो आपके टीवी पे शो नहीं करेगा। बट यहाँ पे अगर आप हाइड नोटिफिकेशन को डिसेबल कर देते हैं और उसके बाद अगर आप कंट्रोल सेंटर या नोटिफिकेशन सेंटर ओपन करते हैं तो वहाँ पे आप देख सकते हैं कि टीवी पे भी वो नोटिफिकेशंस जो है वो शो करेगा। आपके फ़ोन पे कोई भी नोटिफिकेशन आएगा तो वो आपके टीवी पे भी दिख जाएगा। तो आप चाहें तो यहाँ पे हाइड नोटिफिकेशन वाला जो ऑप्शन है आप इसको इनेबल रख सकते हैं। अगर आपको Oneplus Nord 2 के screen mirroring को एंड करना है तो अगर आप यहाँ पे टैप करेंगे, स्टॉप screencast के ऊपर टैप करेंगे, स्टॉप screencast के ऊपर टैप करने के बाद screen mirroring जो है वो एंड हो जाएगा। फिर से आप देख सकते हैं मेरा android tv जो है वो किसी भी internet से कनेक्टेड नहीं है, तो यहाँ पे हम बैक आ जाते हैं एंड वापस से हम यहाँ पे miracast ऐप जो है वो ओपन कर लेते हैं। और अब जो लास्ट फोन है वो है iQOO Z6 Pro, जिसके ऊपर हम दिखाएंगे screen mirroring आपको कैसे करना है। तो यहाँ पे अगेन हम यहाँ पे कंट्रोल सेंटर जो है वो ओपन कर लेते हैं एंड यहाँ पे आपको जो फीचर है screen mirroring का वो smart mirroring के नाम से मिलता है। जस्ट इसके ऊपर आपको टैप करना है, screencast के ऑप्शन के ऊपर आपको टैप करना है एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Android Mi TV जो है वो शो कर रहा है। तो जस्ट इसके ऊपर हम टैप करेंगे, कनेक्टिंग यहाँ पे शो कर रहा है। आपको थोड़ा सा वेट करना होगा कुछ सेकेंड्स एंड आप देख सकते हैं कि कनेक्शन सक्सीडेड हो चुका है और मेरे iQOO Z6 Pro का जो स्क्रीन है वो मेरे android tv पे मिरर हो चुका है। तो इस तरीके से जो है ना आप अपने iQOO फ़ोन के स्क्रीन को भी बड़े स्क्रीन पे, बड़े टीवी पे मिरर कर सकते हैं बिना internet कनेक्शन के। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा जो iQOO का फ़ोन है उसमें वाईफाई ऑन है बट कोई भी internet कनेक्टेड नहीं है। इसके अलावा इसमें भी सिम कार्ड जो है वो नहीं लगा हुआ है, तो मोबाइल डेटा भी नहीं है। अगर आपको कोई गेम प्ले करना है बड़े स्क्रीन पे तो वो आप देख सकते हैं वहाँ पे प्ले हो रहा है। और अगर आपको यूट्यूब पे वीडियोस जो है वो प्ले करना है और उसको बड़े स्क्रीन पे मिरर करना है तो वो भी हो जाएगा, बट उसके लिए आपके पास internet होना चाहिए, तभी आप यूट्यूब पे वीडियो जो है वो प्ले कर पाएंगे। अगर आपके पास कुछ यूट्यूब पे ऑफलाइन वीडियोस है, डाउनलोडेड है, तो वो आप इजीली जो है ना बड़े स्क्रीन पे प्ले कर पाएंगे, बट OTT कंटेंट्स को आप प्ले नहीं कर पाएंगे बड़े स्क्रीन पे screen mirroring के थ्रू। तो फ्रेंड्स आप इस वीडियो में देखें किस तरीके से आप अपने किसी भी android phone के स्क्रीन को अपने android tv पे मिरर कर सकते हैं बिना internet कनेक्शन के, अगर आपके android tv में miracast feature है तो। Chromecast के थ्रू जो है ना आप OTT कंटेंट को अपने फोन से अपने टीवी पे मिरर कर सकते हैं। उसके लिए क्या क्या कंडीशन है वो वीडियो के स्टार्टिंग में हम ऑलरेडी बता चुके हैं। Chromecast के थ्रू किस तरीके से आप अपने android phone से OTT कंटेंट को अपने android tv पे या smart tv पे कैसे मिरर कर सकते हैं, Chromecast कर सकते हैं, उसके ऊपर अगर आप कोई वीडियो देखना चाहेंगे तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। screen mirroring से रिलेटेड अगर आपका कोई भी डाउट हो तो वीडियो के स्टार्टिंग में जो हम थोड़ा सा लेक्चर दिए हैं ना वो जरूर सुन लीजिएगा। फिर भी अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछिएगा। Redmi Smart TV X43 से रिलेटेड अगर आपका कोई डाउट हो, क्वेरी हो, किसी और स्मार्टफोन के screen mirroring में अगर आपको कोई इशू आ रहा है तो वो भी आप कॉमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं। कोई भी एडवाइस हो, कोई भी टॉपिक हो जो कि आप चाहते हैं कि हम कवर करें अपने वीडियो में, आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कर सकते हैं, बिकॉज सब कुछ फ्री है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, जय हिंद। और जिस तरीके से हम अपने android phone के स्क्रीन को मिरर किए अपने android tv पे जिसमें बिल्ट इन miracast का फीचर था बिना internet कनेक्शन के, उसी सेम तरीके से जो है ना आप अपने लैपटॉप के स्क्रीन को भी अपने टीवी पे मिरर कर सकते हैं बिना internet कनेक्शन के, अगर आपके टीवी में बिल्ट इन miracast का फीचर है और आपका लैपटॉप भी miracast feature को सपोर्ट करता है तो। और उसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे है जहां पे आप देख सकते हैं कि किन किन तरीकों से वायर्ड तरीके से, वायरलेस तरीके से आप अपने android tv पे अपने लैपटॉप स्क्रीन को मिरर कर सकते हैं। लिंक हम वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं।